सो हेलो गाइज वेलकम बैक तो अनधर वीडियो तो फानली आज हमारे पास एक कमर्शियल वेहिकल है जैसे कि आप देख सकते हो आज हमारे पास है महिंद्रा की बुलैरो पिकफ एफ़ी 1.3 तरन आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं कूल ड्राइव है यह एसी वला वि पावर स्टेरिंग भी देखने को मिलेगा तो यह आप देख सकते हैं पिकफ ट्रक है 1.3 तरन वाला एसी वाला इसमें आपको पावर स्टेरिंग भी मिल जाएगा और नॉर्मल वाला भी मिल जाएगा अगर आप इसका टू विल ड्राइव लेंगे तो मैनवल और पावर स् अगर बात कर लेते हैं इसके पेलोड की तो 1.3 टन का पेलोड के साथ यह आता है और गारी में आपको तीन साल या फिर वन लाक किलोमेटर की वारेंटी देखने को मिल जाती है तो आईए फटा-फट से स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट लुक से और आपको बताएंगे बह कुलता है तो सब चीज़ डेटेल में वाकरांड करने वाले हैं क्या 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 स्पिसिफिकेशन फीचर से एंड तक जरूर देखिएगा आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा तो यहां पर देख सकते हैं अगर इंजन की बात करने तो आई इसका इंजन होड और आप को इंजन दिखाते हैं पहले इंजन चेक आउट कर सकते हैं यहां पर आपको 2523cc फोर सेलेंडर एंटु डिया डीजल इंजन मिल जाता है फाइब स्पीट का साइनोर्जेस्ट मोटर के साथ और पावर जो निकाल के देगा 80 होर्स पावर और टॉर्क जो आपको निकाल देख सकते हो उपर की तरफ आपको जोड़ी सी इंसुलेशन बेगर यह सब देखने को मिलेगी महिंद्र का इंजन बहुत ही जबरदस पाउर्फुल इंजन है 80 होर्स पावर 220 नम का टॉर्क यहां पर आपको देखने को मिल जाता है बाकी एक साइट की बैटरी बेगर है इ इसकी साइट प्रोफाइल में आपको दिखाता हूं और यहां पर इसकी जो प्रोफाइल होगी वह प्रोफाइल यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं बागी टायर प्रोफाइल बगरा वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं यहां पर डिस्ग देखने को पीछे चलेंगे तो पीछे आपको पीछे आपको यहां पे बिखने को मिल जाता है और बात कर लेते हैं इसके स्पेंशन की तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको फ्रेंट में मिलेगा और रियर में आपको जो है और आपको देखने को लिए मिल जाता है और और इसकी बात के लिए तो देख सकते हैं यहां पर देखने को मिल जाता है और अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और कारगो डेक डाले की बात कर लेते तो यहां पर देखने को मिल जाएगा 8.3 इंचेस का आपको जो है लंबाई मिल जाएगी और 5.5 फिट की जो है आपको जो है चोडाई मिल जाएगी डालेगी यह डाला अपको उधर से भी खुलता है और पीछे से भी खुलता है यह आप चेक आउट कर सकते हैं काफी बढ़िया जो है मेटल का यहां पर आपको देख सकते हैं वहाँ है उप यह तरफ से भी आपगो सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह तो तेन्म तरफ धुलता है रवाड़ से भी उधर से खुलता है यहाँ पे अपको ventilation के लिए यहाँ यहाँ पे यहाँ पर फुट सेप ड्राइबर के लिए घार है एसका door open करके देखते हैं यहाँ पर देखती है यहाँ पूरा पूरा विल्डो यहाँ रोल डाउन रोल अप करने के लिए यह दिया गया है और साथी साथ inside door handle को Direction स्विक्र और यहां बने इसंदर बैटते हैं और घ्रार पर सकते हैं तो यहां पर आप देखेंगे पुरा का पुरा और यहां पर headlamp की control वाइपर की control यह सब आपको देखने को मिल जाएगे बाकि instrument cluster यहां पर चेक आउट कर सकते हैं काफी सारी इंफॉर्मेशन आर्पीम मीटर coolant temperature fuel level यह सब आपको देखने को मिलेगा और यहां पर चेक आउट कर सकते हैं MS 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 CBC non AC वाला भी variant available है आप उसको भी ले सकते हैं और AC में AC वाला भी available यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहां पर यह होगा इसकी बात और चेक आउट कर सकते हैं यहां पर पीछे चोटा सा यहां पर यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाती है और यहां पर देखने के लिए आपको देखने के लिए मिल जाती है और यहां पर देखने के लिए और यहां पर दो बंदे या तीन साल या फिर वन लाग किलोमेटर की वारंटी बगएर देखने के लिए मिल जाती है तो यह था एसी वाला वेरियंट वही काफी कंपनी वालों ने काफी खास खयाल रखा है बाकी पीछे के तरफ देखेंगे डाला वाला बहुत सब्रदस दिया गया है आपको आट फिट तीन इंचे का जो है डाला लंबाई मिल जाती है और पांच फिट पांच पिकप एफबी ट्रक 1.3 टन एसी कूल ड्राइव वाला वेरियंट बाकी इसका में एच्डी सीरीज भी आता है तो इसमें आपको इसडी वाला भी सीरीज देखने को मिलेगा मैक्स एक्षडी यह आप देख सकते हैं या मैक्स एच्डी वाला भी अब है अब है अब है तो पाकी चेकाउट कर सकते बाई एसी का रिस्पॉन्स काफी अच्छा है अभी मैं इंजन को आउं कि हम देख सकते हैं आप वाईब्रेशन थोड़ा सब्सक्राइब पर मिलेगी देखने के लिए वाकी एसी का रिस्पॉन्स ठीक है यहां पर देख स जब तक लिए जय हिन जय भारत बंदे मातरम